जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं सहस्त्रबाहु जयंती की यह कथा। कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को सहस्त्रबाहु अर्जुन की जयंती मनाई जाती है। इस साल 31 अक्टूबर दिन सोमवार को उनकी जयंती मनाई जा रही है। विद्वानों का ऐसा मानना है कि भगवान विष्णु के चौबीसवें अवतार माने गए हैं सहस्त्रबाहु। भागवत महापुराण में भी भगवान विष्णु व लक्ष्मी द्वारा सहस्त्रबाहु महाराज की उत्पत्ति की जन्म कथा का वर्णन है। सहस्त्रबाहु ने भगवान की कठोर तपस्या करके दस वरदान प्राप्त किए और चक्रवर्ती सम्राट की उपाधि प्राप्त की। चंद्रवंश के महाराजा कीर्तवीर्य के पुत्र होने के कारण सहस्त्रबाहु अर्जुन कार्तवीर्य अर्जुन कहा जाता है। वो भगवान विष्णु के अवतार दत्तात्रेय के भक्त थे। उनकी माता का नाम पद्मिनी था। सहस्त्रार्जुन जयंती क्षत्रिय धर्म की रक्षा और सामाजिक उत्थान के लिए मनाई जाती है। पौराणिक ग्रंथों एवं पुराणों के अनुसार कार्तवीर्य अर्जुन के हयाधिपति सहस्त्रार्जुन, दसग्रीव विजयी, सुदसेन, सप्तद्रवीपाधि, कीर्तवीर्यनंदन, चक्रावतार, राजेश्वर आदि कई नामों का वर्णन मिलता है। एक बार रावण सहस्त्रबाहु अर्जुन को हराने की इच्छा से उनके नगर गया। नर्मदा नदी के किनारे रावण ने भगवान शिव का पूजन करने का विचार किया। जहां रावण पूजा कर रहा था, वहां से थोड़ी दूर सहस्त्रबाहु अर्जुन अपनी पत्नियों के संग जल क्रीड़ा में मग्न था। सहस्त्रबाहु ने खेल में अपनी हजार भुजाओं से नर्मदा का प्रवाह रोक दिया। रावण ये देख क्रोधित हो गया। उसने सहस्त्रबाहु अर्जुन को युद्ध के लिए ललकार के तुरंत युद्ध लड़ने को कहा। नर्मदा के तट पर रावण और सहस्त्रबाहु में भयंकर युद्ध हुआ। युद्ध के अंत में सहस्त्रबाहु अर्जुन ने रावण को बंदी बना लिया। रावण के पितामह दादा पुलस्त्य मुनि को जब पता चला तो वे सहस्त्रबाहु से रावण को छोड़ने के लिए निवेदन किया। फिर सहस्त्रबाहु ने रावण को छोड़ उससे मित्रता की।
सहस्त्रबाहु सेना के साथ जंगल से गुजर रहा था। उस जंगल में ऋषि जमदग्नि का आश्रम था। सहस्त्रबाहु ऋषि जमदग्नि के आश्रम में आराम करने के लिए रुका। ऋषि जमदग्नि के आश्रम में कामधेनु गाय थी, जो सभी इच्छाएं पूरी करती थी। उनकी कृपा से ऋषि जमदग्नि ने सहस्त्रबाहु और सैनिकों का राजसी स्वागत किया। कामधेनु का चमत्कार देखकर सहस्त्रबाहु बलपूर्वक उन्हें अपने साथ ले जाने लगा। उस समय आश्रम में ऋषि जमदग्नि के पुत्र भगवान परशुराम नहीं थे। परशुराम जब आश्रम में आए तो उन्हें घटना का पता चला। यह सुनकर परशुराम क्रोधित हो उठे। वे अपना परशु साथ लेकर महिष्मती की ओर चल पड़े। सहस्त्रबाहु अभी महिष्मती के मार्ग में ही था कि परशुराम उसके पास जा पहुंचे। सहस्त्रबाहु ने जब देखा कि परशुराम उनसे युद्ध करने आ रहे हैं तो उसने उनका सामना करने के लिए अपनी सेना खड़ी कर दी। भगवान परशुराम ने किया था सहस्त्रबाहु का वध। परशुराम ने अकेले ही सहस्त्रबाहु की सेना का सफाया कर दिया। अंत में सहस्त्रबाहु परशुराम से युद्ध करने के लिए आया। परशुराम ने उसकी हजार भुजाओं को अपने फरसे से काट दिया और सहस्त्रबाहु अर्जुन का वध कर दिया। प्रतिशोध लेने के लिए सहस्त्रबाहु के पुत्रों ने बाद में ऋषि जमदग्नि का वध कर दिया। अपने निर्दोष पिता की हत्या से क्रोधित हो परशुराम ने 21 बार पृथ्वी को छत्री विहीन कर दिया।